राजधानी रायपुर में आयोजित 24वें राष्ट्रीय वन खेल महोत्सव में शुक्रवार को हॉकी में कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच सेमीफाइनल मैच खेला गया, जिसमें कर्नाटक ने 4-2 से तमिलनाडु को हराकर फाइनल में जगह बना ली है। आपको बता दें, वहीं सेमीफाइनल का दूसरा मैच छत्तीसगढ़ और ओडिशा के बीच खेला गया, जिसमें छत्तीसगढ़ ने ओडिशा को 8-1 से हराकर बड़ी जीत हासिल कर फाइनल में अपनी जगह बना ली है। वहीं इस मैच में नवनीत तुर्की ने सबसे ज्यादा चार गोल दागे। वहीं उन्होंने मैच में सबसे ज्यादा गोल लगाकर टीम को जीत दिलाने में महत्वपूर्ण सहयोग दिया। बता दें कि शनिवार सुबह फाइनल मैच छत्तीसगढ़ और कर्नाटक के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा।
ये सेकंड सेमीफाइनल मैच था आज का और इसमें छत्तीसगढ़ की टीम आठ एक से विजयी हुई है और कल चौबीसवां अखिल भारतीय वन खेलकूद का फाइनल मैच खेला जाएगा। पहले नौ बजे से थर्ड और फोर्थ पोजीशन के लिए कर हो गए, जिसमें उड़ीसा और तमिलनाडु की मैच होगी और जो फाइनल खेला जाएगा वो छत्तीसगढ़ और कर्नाटका के बीच में। अभी तक तो जो रिकॉर्ड है उसमें सबसे ज़्यादा गोल छत्तीसगढ़ की टीम ने की थी। कल उन्होंने उड़ीसा कल उन्होंने उड़ीसा को दस एक शून्य से हराया था और आज भी उड़ीसा को उन्होंने आठ एक से मतलब मात दी है। कल फाइनल मैच खेला जाएगा और उम्मीद है कि छत्तीसगढ़ की टीम आगे जाएगी।
वहीं कर्नाटक 16 गोल्ड, 5 सिल्वर, 4 कांस्य, लगभग 25 मेडल जीतकर पहले नंबर पर है। तो दूसरे नंबर पर छत्तीसगढ़ ने विभिन्न खेलों में 15 गोल्ड मेडल, 17 सिल्वर, 7 कांस्य, लगभग 30 मेडल अपने नाम कर लिए हैं। वहीं प्रदर्शन में छत्तीसगढ़ टॉपर लिस्ट में पहले नंबर पर है।
आज मैच था तमिलनाडु के साथ और सेमीफाइनल्स था, हम जीत गए। अच्छा मैच चल रहा था और सेकंड हाफ में पहला हाफ में ड्रा ड्रा चल, बराबर चल रहा था और सेकंड हाफ में हम चार गोल पे मार दिया।
पहले हम लोग अटैकिंग फर्स्ट हाफ में अटैकिंग खेलेंगे बोले थे और खेले वही, और उसका परिणाम रहा सात एक से आगे थे। लास्ट सेकंड हाफ में हमने अपने पास ज़्यादा बॉल रखने का निर्णय लिया था तो उस एक गोल ही मारा। बाकी हम अगले फाइनल को देखते हुए हमने तैयारी की थी, इसलिए बॉल हम वो वो तो टीम एक होकर खेलते तो कोई कोई गोल को ही मारे, लेकिन बधाई देना चाहेंगे नवनीत को जिन्हें ज़्यादा गोल मारा है उन्हें, और जो खिलाड़ी पासेस बनाए हैं उनको भी बहुत बधाई देता हूँ उनको, जिसकी बदौलत गोल हुआ। जो हमने विगत दो महीने में जो गेम प्लान किया था उसी के तहत गोल हुआ है, ना कि किसी व्यक्ति विशेष का गोल है, सभी का योगदान है।
आ, सबसे पहले तो मैं फॉरेस्ट विभाग को धन्यवाद दूँगा, क्योंकि विभाग ने जो है पूरे खिलाड़ियों को कैंप के लिए दो महीने का समय दिया और हमने जो है ये इस दो महीने में सबसे पहली चीज़ खिलाड़ियों की फिटनेस पे ध्यान दी, set plays, penalty corner, man to man marking, इसमें हमने बहुत मेहनत करा है और खिलाड़ियों ने बहुत मेहनत करी है, उसी का नतीजा जो आप देख रहे हैं ये सामने है।
For more information, log on to www.glibs.in.